बच्छो आज का जो हमारा टापिक है वो है डिबेंचर एशू एड स्काउंट कनबर्जन इन्टू दा शेयर्ज जो डिबेंचर्ज है पहले company ने discount पर issue किये हैं और उसको हमने अब shares में convert करना है तो इसमें हमारे पास बच्छों दो case होंगे एक तो case number one before due date और case number second at due date before due date का क्या मतलब है हमारे पास यहां पर मान लीजिए यह हमारा debenture holder है ठीक है और इसके पास one thousand जो है वो debentures है company के और company ने इसको 10% discount पर issue किया हुआ है और जो एक debenture है उसकी जो face value है ठीक है वो कितने रुपीज है 10 रुपीज है हमारे पास यहां पर और वो company के पास चला जाता है और company ने मान लीजिए इसकी payment जो है 31 March 2018 को करनी है ठीक है तो यानि यह इसका payment का time है debentures का तो यह जो ए है हमारे पास यहां पर वो company के पास चला जाता है 31 March 2018 से पहले मान लीजिए वो चला गया 1 January 2018 को company के पास चला गया कि आप मेरे जो यह debentures है 1000 उनको अपने shares में convert करतीजिए तो अभी वो तारीक तो नहीं आई है ना जिस दिन हमने उसको payment करनी है वो उस तारीक से पहले ही अपने जो debentures है उनको वो shares में convert करवा रहा है तो इसे बोला जाता है debentures issue a discount conversion into shares before due date due date से पहले ही भुकतान की तिथी से पहले ही वो उसको company के shares या other debentures में convert करवाने की इच्छा जाहिर कर देता है तो उस case में बच्चों हमने क्या accounting treatment करना है तो आपने बच्चों यह दिहान में रखनी है बात यहां पर हमारे पास 1000 debentures है 10 रुपए का एक है कि एक के पास 1000 debentures है और company ने वो 10% discount पर उसे issue किये हो गए है और वो उनको क्या करना जाता है shares में convert करना चाहता है और जो वो company है वो जो एक share है 100 रुपए का ठीक है और वो company उसको issue करेगी 20% premium पर ठीक है तो सबसे पहले यहां पर हमें कुछ चीज़े ध्यान में रखनी होंगी यहां पर जो हमारे पास debentures है वो 1000 है 1000 debentures है और उसकी जो value है 10 रुपए है तो यह कितने के हो गए हमारे पास जो debentures है उसकी face value हो गई 10,000 और इसके उपर जो discount होगा discount on debentures वो कितना होगा 10,000 का 10% हो गया हमारे पास 1000 रुपए तो बच्चों जब company ने यह debentures issue किये थे तो 10,000 रुपए के debentures से company ने उनको 1000 रुपए discount दे दिया था company को actual में कितनी amount receive हुई थी in debenture holder से amount received ठीक है on issue of debentures जब हमने debentures issue किये थे यह चीज़ हमने ध्यान में रखनी है 10,000 माइनस 1000 तो company को उस time मिले थे 9,000 रुपए तो company जो इनको debentures की जगा पे जो shares issue करेगी यह वाले उनकी जो value होगी 9,000 रुपए से ज़ादा नहीं हो सकती किस case में ज़ादा नहीं हो सकती जब वो maturity rate से पहले उसको convert करवाने के लिए आ गया तो उस case में बच्चो हमने उनकी जो face value है वो नहीं लेनी उनको shares में convert करते time हमने क्या लेना है जितनी amount हमें receive हुई है debentures को issue करने के time पर यानि जो यह discount है वो minus करने के बाद बच्चो normal case में जब हम amount due करते हैं debenture holders को तब हम entry करते हैं debentures account debit to debenture holders कब होती है यह entry जब हम उनको पैसा वापिस करते हैं या convert करते हैं तो उनकी amount due हो जाती है अब यहाँ पर जो debentures है बच्चो वो एक तो discount पर issue किये गए है सेकिन वो maturity rate से पहले आ गया convert करवाने के लिए तो बच्चो यहाँ पर जो discount होगा है जो हमने issue करने के time पर debit किया था वो भी यहाँ पर साथ में क्या होगा credit होगा यह चीज़ आपने ध्यान में रखनी है और 1000 रुपया यहाँ पर क्या है discount है तो हमें actual में amount जितनी receive हुई थी issue के time पर 9000 रुपय तो वही amount हम उनको due करेंगे कितनी? 9000 रुपय तो अब हमने जो है एक share 100 रुपय का है वो हम 20% premium पर issue कर रहे हैं तो यानी एक जो share है वो हम कितने का लगा रहे हैं उनको 120 रुपय का तो बच्चो उनको कितने जो shares issue किया जाएंगे 9000 हमने उनको payment करनी है और एक share हम उनको 120 रुपई का लगा रहे हैं तो number of shares वो कितने हो जाएंगे यहाँ पर जिसमें यह convert किया जा रहा है जितनी amount उनको हमने due की है means discount काटने के बाद उसको हमने किस से divide करना है जितनी share की value है premium समेच मतलब उसका जो issue price है तो इसको solve करेंगे तो यह आ जाएगा हमारे पास 75 तो यह कितने share issue की जाएंगे उनको 75 तो बच्चों उसकी entries आपको पता ही है क्या होती है debenture holder account debit to equity share capital account और to securities premium account ठीक है अब यहाँ पर जो amount due होगी debenture holders को हमारे पास वो कितनी है 9000 रुपए और जो यह हमने उनको 9000 रुपए देने थी उसके बदले में हमने उनको 75 share issue कर दी है और एक share का जो price है वो 100 रुपए है तो 75 into 100 करेंगे तो कितना आ जाएगा 7500 और जो 75 shares है और एक के उपर जो premium है वो 20 रुपए है तो यह कितना आ गया हमारे पास यहाँ पर 1500 रुपए तो ठीक है तो यह दो entries पास होंगी जिब हमने जो debentures है पहले discount पर issue किये है और उसके बाद उनको shares में convert किया है तो सबसे बड़ा point यही हमने ध्यान में रखना है कि जो यह discount है वो credit होगा अगर वो maturity rate से पहले उनको shares में convert करवा लेता है तब हमने उनको shares देते टाइम यहाँ पर उसकी face value नहीं लेनी क्या लेना है जो हमें actual में वो amount receive हुई है debenture holder से वो amount हमने यहाँ पर कर रहे हैं इनकी जो value है वो किस से ज़्यादा नहीं हो सकती जो amount हमें receive हुई है debenture holder से debenture को issue करने के time पर तो आएए अब इस concept के हम examples chart करते हैं बच्चों हमारे पास है example number 37 इसमें हमारे पास क्या दिया गया है 37th example में कि यहाँ पर हमारे पास company है company का name है sonali enterprises company ने debentures issue किये है debenture holders को ठीक है company ने debentures issue किये है debenture holders को कितने debentures issue किये है 1200 debentures और एक जो debenture है बच्चों वो कितने रुपीज का है 1000 रुपीज का है यानि यह debentures की face value है और company ने इनको 8.5% discount पर issue किया है तीक है उसके उपर उन्होंने discount दिया है company ने 8.5% और उसकी जो redemption होनी है 6 साल बाद होनी है तो जो debentures holders से उनको option दिया गया था कि आपके यह debentures हैं आप इसको convert करवा सकते हो किस में shares में convert करवा सकते हो ठीक है और जो debentures holders से उन्होंने time से पहले ही क्या किया एक जनवरी 2015 को जो यह debentures हैं उनको किस में convert करवा लिया shares में convert करवा लिया redemption का जो time है वो तो बनेगा 30 अगस्त 2017 ठीक है क्योंकि जो 6 साल है वो 30 अगस्त 2017 को complete होंगे तो लेकिन जो debentures holders से उन्होंने option कब ले लिया एक जनवरी 2015 को यानि time पूरा होने से पहले ही उन्होंने अपने debentures को shares में convert करवा लिया तो अब हमें question में कहा गया है कि इनके issue के time की entries और इनके redemption की time की entries कीजी तो सबसे पहले हमारे पास 1200 debentures है बच्चो ठीक है 1000 रुपे का एक debentures है और company ने 8.5% discount पर issue किये है तो discount कितना हो गया एक debentures के उपर यानी 1000 का जो debentures है वो 85 less करके यानी 915 में company ने क्या किया है इस्यू किया है तो total हमें money कितनी receive होगी debentures के issue करने पर 1200 into 915 यह आगया 10,98,000 तो हम first entry पास करेंगे debentures को issue करने की जब हमें amount receive हुई है 2011 1st September पैसे आ गई हमारे पास तो bank account यहाँ पर क्या हो जाएगा debit हो जाएगा to debenture application and allotment account यह credit हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास कितनी amount से 1200 debentures हैं हमारे पास और एक debenture हमने उनको 915 में issue किया है तो यह आगया amount 10,98,000 रुपीज उसके बाद इसको हम debentures account में क्या करेंगे transfer करेंगे application and allotment amount को तो यहाँ पर debenture application and allotment account क्या होगा debit हो जाएगा जो यहाँ पर credit है वो debit हो गया यहाँ पर और two debentures account यहाँ पर क्या होगा credit होगा देखो बच्छो 1200 debentures है और 1000 रुपे उसकी face value है तो total amount हो गई यह debentures की 12,00,00 रुपे है ठीक है और debenture application and allotment account में कितने है amount 10,98,000 discount और जो हमने discount दिया है उनको वो हमारा क्या है खर्चा तो वो क्या होगा debit discount on issue of debentures account कितने से हो जाएगा एक लाख दो हजार से यह amount कैसे रही discount की 1200 debentures है हमारे पास और एक debenture का हमने time से पहले ही क्या करवाया है debentures को shares में convert करवाया है तो उस case में जब हमने उनको पैसा वापिस करना है 6 सलों बाद ठीक है तो उससे पहले ही entry हो जाएगी amount due होने की तो यह जो discount होगा बच्चों वो हम काट लेंगे हम उनको payment किसके हिसाब से करेंगे जितनी उनकी amount हमें receive हुई थी issue करने के time पर तो एक जन्वरी 2015 को हमारे पास 8% debentures वापिस आ गए क्योंकि उन्होंने अब अपने debentures किसमें convert करवाने है shares में तो यह debit हो गया यहाँ पर और debentures की जो value है face value वो तो है 12 लाख रुपए ठीक है और हमने जो है उनको payment करनी है debenture holders को वो कितने की करनी है 10,98,000 की क्यों option लिया है हमने सरफ उसकी जो amount receive हुई है वो इसलिए कि क्यों उन्होंने time से पहले करवाए है convert अगर वो time से पहले ना करवाते तो फिर हमने यह option नहीं लेना था फिर हमने उनकी पूरी face value ही लेकर चलनी थी तो अब यहाँ पर जो discount हमने यहाँ पर debit किया है वो भी यहाँ पर क्या होगा credit हो जाएगा to discount on issue of debentures account ठीक है कितना एक लाख दो हजार रुपए अब उनको कितने shares issue होंगे इसके बदले में हमें question में कुछ नहीं दिया गया कि जो नए shares है वो कितने रुपीज की है या उनका क्या price है परना यह बताया गया है कि यह premium पर issue किये गए है तो हम यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखेंगे कि जो debentures है वो कितने shares में convert किये गए है means यहाँ पर हम number of shares issue जो है वो नहीं निकालेंगे तो CD amount यहाँ पर जो due हुई है debenture holders को उसके बदले में हम उनको क्या करेंगे shares दे देंगे तो debenture holders account यहाँ पर हमारे पास क्या होगा debit हो जाएगा कितने से 10,98,000 रुपए से और जो equity share हमने उनको दे दिये तो equity share capital है यहाँ पर क्या होगी credit हो जाएगी कितने से 10,98,000 रुपए से तो ठीक है यहाँ पर सिर्फ एक ही point नाया है कि जब हमने time से पहले उनको debentures को convert करना है shares में तो हमने जितनी amount उन्हें receive की है सरफ उतनी amount के बदले में ही हमने उनको shares देने है means उस amount को ही convert करना है और यहाँ पर जो discount है वो साथ में credit होगा जब हम उनको convert करेंगे shares में तो इसी के साथ यह question हमारा complete हो गया बच्चो अब है हमारे पास question number 38 ठीक है इसमें हमें journal entries पास करने के लिए बोला गया है अलगलग cases में जब debentures जो है convert किये गए है shares में तो सबसे पहले बच्चो हमारे पास case number 1 है उसमें क्या दिया गया है कि जो X limited है उसने 1000 जो debentures है 15% debentures और एक debentures जो बच्चो 100 रुपीज का है issue किये थे 6% discount पर उनको convert करना है अब 10 रुपीज के share में ठीक है बच्चो यह information दी गई है 1000 debentures 100 रुपीज के हिसाब से कितने के हो जाएंगे हमारे पास 1 लैक रुपीज के और company ने इनको 6% discount पर issue किया था तो एक लाग का 6% discount करेंगे तो कितना आ जाएगा एक लाग इन्टू 6% तो यह आ गया 6000 तो company को उस time amount कितनी रसीब हुई थी 94,000 जब company ने debentures issue किये थे और हमें question में दिया गया है specially कि जो debenture holders हैं इनके पास यह debentures हैं उन्होंने before the time of redemption इसको convert करवाना है shares में अब specially बोला गया है na before the date of redemption तो उस case में बच्चो हमने क्या करना है जो यह debentures की face value है convert करने के time पर वो नहीं लेनी क्या लेना है जो amount हमें receive हुई है वो लेनी है कब जब debentures discount पर issue किये गए हो plus और उनको maturity date से पहले convert करकवाया गया हो shares में तो अब कितने shares हम उनको issue करेंगे number of shares issued 94,000 रुपीस हमें receive हुए थे और एक जो share है बच्चो वो 10 रुपीस का है उसका issue price अगर premium होता तो हम यहां पर उसको क्या कर देते add कर देते issue price निकालने के लिए लेकिन यहां पर at par ही issue किया गया है तो यहां पर आ गए यह 9,400 shares मतलब जो यह एक लाख रुपे की debentures है उनको हमने कितने shares में convert करना है 9,400 shares तो पहली entry क्या पास होगी जब debenture holders आएंगे हमारे पास उसको convert करवाने के लिए तो 15% debentures वो वापिस आ गए हमारे पास 1000 debentures से और एक debenture का price 100 rupees है तो यह होगी amount debit 1 lakh rupees और amount यहां पर debenture holders को कितनी due होगी जितनी हमें उनसे receiver हुई है to debenture holders account 94,000 और जो यह discount 6000 rupees है अब यह भी क्या होगा बच्चो cancel होगा तो इसको हम क्या करेंगे credit कर देंगे to discount on issue of debentures account कितना 6000 rupees अब हम क्या करेंगे debenture holders को equity share दे देंगे तो यह जो debenture holders account यहां पर credit हुआ है तो इसको अब हम यहां पर क्या कर देंगे debit कर देंगे debenture holders account debit to equity share capital account कितना जाएगा 94,000 ठीक है कितने shares हमने उनको दिये है 94,000 को हमने 10 से divide किया था 9,400 shares में वो convert हो गए second year है हमारे पास question में कि जो while limited है उसने redeem करने है 400 debentures एक जो debenture है बच्चों वो 100 rupees का है ठीक है और company ने उनको पहले 5% discount पर issue किया हुआ है अब इसको convert करना है company ने 11% preference share में और एक preference share बच्चो 100 rupees का होगा और company जो है 25 rupees per share पर security premium पर उसको issue करेगी मतलब एक जो preference share है company उनको कितने का लगाएगी 125 rupees का ठीक है तो question में सबसे पहले हम देखते हैं कि जो debentures है उनकी face value कितनी है 400 debentures है 100 के हिसाब सब्सक्राइगे कितने की हो गए 40,000 के less discount कितना है debentures के issue करने बस 40,000 का हम कितना कर रहेंगे 5% तो यह कितना आ जाएगा 2000 रुपए तो amount हमें कितनी receive हुई थी जब हमने इनको issue किया था 38,000 rupees तो ठीक है तो पहली entry हम पास करते हैं second case की अब developers and debentures हमारे वापिस आ गए developers and debentures account यहाँ पर debit हो गया to discount on issue of debentures account to debenture holders account यह entry pass होनी है ठीक है बच्चो debentures की जो face value है वो कितनी है 40,000 वो हमने यहाँ पर डाल दी और discount जो है वो भी credit होगा अब यहाँ पर क्यों credit होगा क्योंकि before the date of redemption वो अपने debentures को convert करवा रहा है shares में और उनकी जो amount हमें जीव होगी हम सरफ उसके बदले में उनको shares देंगे तो यह है 38,000 अब हम निकालते हैं कि हमने उनको कितने shares दिये हैं debentures की जो amount due हुई है उसके बदले में number of shares issue 38,000 पीस हमने उनको देने थे ठीक है उसके बदले में हमने उनको एक जो preference share है 125 रुपए का लगाया है तो issue price of shares से उसको हमने गया कर दिया डिवाइड कर दिया तो यह आगया हमारे पास इसको cancel करके 304 तो इसका मत पतलब हमने उनको 304 share दिये है और एक share का जो price 100 रुपीज है और 25 रुपीज प्रीमियम के है ठीक है तो यहाँ पर जो debentures holders credit हुई है उसको हम यहाँ पर अब क्या करेंगे debit कर देंगे debentures holder account debit to equity share capital account कितनी amount आगी यहाँ पर 304 share है और एक कितने का है 100 का तो यह हो गए 30,400 के अबर यह premium पर issue किये गए है तो two securities premium account 304 share है और एक share के ऊपर 25 रुपीज प्रीमियम है तो amount होगी 7,600 और debentures holders को कितनी amount due थी 38,000 रुपीज तो यह हो गया हमारा second case इसके बाद हमारे पास एक case दिया गया है third यहाँ पर जड लिमिटेड कमपनी है उसके पास 500 developers and debentures जो थे और एक जो debenture है बच्चो वो 200 रुपीज का है ठीक है और company ने issue किये हुए है यह जो debentures है at rate 10% discount पर अब इनको company ने क्या करना है 2000 equity shares में convert करना है ठीक है और वो जो एक share होगा वो 50 रुपे का होगा और उसमें कितने रुपीज paid up होंगे 45 रुपीज paid up होंगे means हम उनसे 5 रुपीज जो है वो बाद में मंगवाएंगे क्योंकि share 50 का है और हम उनको 45 paid up दे रहे हैं तो बच्चो 500 debentures है company के पास और एक debenture 200 का था तो यह हो गए 1 लाग के ठीक है और company ने 10% discount पर इसको issue किया है तो discount कितना हो गया 10,000 रुपे तो amount हमें कितनी receive हुई है 90,000 और हमें question में कहा गया है कि इन्होंने time से पहले ही अपने debentures को shares में convert करवाया है तो उस case में हमने यह discount क्या करना है cancel करना है और जब उनको हमने यह shares देने है वो किसके बदले में देने है जो amount उनकी receive हुई है तो आपने बच्चो एक बात का ध्यान रखना है जो यह amount हमें receive हुई है ठीक है और जो shares हम उनको दे रहे हैं इन shares की जो paid up value है paid up value मतलब चुकता पुझी 2,000 equity shares है 45 रुपीज paid up है तो यह amount कितनी हो जाएगी हमारे पास है 90,000 रुपए तो यह जो paid up value है जिस share में हम इनको convert कर रहे हैं यह paid up value जितनी amount हमें receive हुई है debenture holder से उससे ज़्यादा नहीं हो सकती किसी भी case में जब debentures जो है discount पर issue किये गाए ह हैं और उसके बदले में हमने उनको equity shares दिये हैं third point और उन्होंने time से पहले उनको convert करवाया है तो उस case में जो हम उनको share दे रहे हैं उसकी paid up value उनकी जो amount हमें receive हुई है debentures की उससे ज़्यादा नहीं हो सकती यहाँ पर यह दोना equal है तो इसका मतलब यह ठीक है तो अब में है तो देखो सबसे पहले entry क्या होगी हमारे पास है 12% debentures जो है हमारे पास वापिस आ गई 12% debentures account debit कितने के 1 lakh के अब यहाँ पर हमें discount भी cancel करना पड़ेगा to discount on issue of debentures account ठीक है कितना 10,000 रुपए और debentures holders को हमने कितने amount देनी है 90,000 रुपए discount काट कर उसके बाद हम क्या करेंगे इसको shirts दे देंगे तो यहाँ पर second entry क्या पास होगी debentures holders account जो यहाँ पर credit है वो debit हो जाएगा debentures holders account debit 90,000 से to equity share capital account कितना आजाएगा 90,000 रुपए बच्चो इसी के साथ यह question हमारा complete हो गया बच्चो अब है हमारे पास example number 39 इसमें हमारे पास क्या दिया गया है कि 1st April 2014 को एक जो company है उसने 1000 debentures जो है वो issue किये है और हर एक debentures वो 500 रुपीज का है और company ने issue कितने में किया है 450 में तो इसका मतलब company ने 50 रुपीज किया किया discount दे दिया और वो जो debentures है 5 यह बाद एड़ पार पर redeem होंगे मींद 5 साल बाद उनकी जो payment है वो कितने होगी 500 रुपए बट मंगवाने के टाइम पर हमने उनसे कितने मंगवाई है 450 और debentures holders को यह option दिया गया कि वो अपने debentures को 100 रुपीज वाले equity shares में convert करवा सकते हैं और वो जो equity shares दिया जाएगा उनको वो कितने में दिया जाएगा 50 रुपए premium पर मतलब 100 वाला share उनको 150 में मिलेगा 31 March 2015 को जो एक साल का जो interest बनता था debenture holders का वो due हो गया और हमने उसकी payment अभी नहीं की है और एक debenture holder था जिसके बस 100 debenture से उसने क्या किया कि उसने बोला कि आप मेरे debentures को shares में convert कर दीजी तो company ने उसकी application accept कर ली और उसके 100 debentures को equity shares में convert कर दिया और साथ में company ने जो 100 debentures से उसके interest की payment भी उस debenture holder को कर दी तो company की books में हमने जो यह सारी transactions होई हैं उसक journal entries हमने पास करनी हैं तो आईए अब हम इसकी journal entries pass करते हैं बच्चों अभी हमने 39 question को read out किया उसमें हमारे पास क्या दिया गया था कि एक capital 2014 को company ने debenture issue किये गए हैं तो सबसे पहले हम entry pass करेंगे debentures को issue करने की तो company के पास पैसे आ गए तो bank account क्या हो गया debit होगा to 12% debenture application and allotment account यहाँ पर क्या होगा credit हो जाएगा 1000 debentures company ने issue किये हैं और एक debenture issue किया है company ने 450 में लेकिन उसका price कितना है 500 रुपीज तो यह आ गई हमांट हमारे पास 450,000 रुपीज ठीक है इसके बाद जो यह amount है उसे हम कहां transfer करेंगे debentures account में तो जो यहाँ पर credit हुआ है debenture application and allotment अब उसे हम यहाँ पर क्या करेंगे debit कर देंगे debenture application and allotment account debit to 12% debentures account ठीक है यह है amount हमारे पास 450,000 की लेकिन debentures 1000 है और उनकी value है 500 रुपीज तो यह कितने के होगे 5 लेक के जो 50,000 हमने उनसे नहीं लिया वो क्या है discount वो हमारा क्या है खर्चा तो उसे हम क्या करेंगे debit कर देंगे discount on issue of debentures account कितने से 50,000 रुपीज से उसके बाद 31 मार्च 2015 को एक साल हो गया ठीक है तो अब जो उनका interest है बच्चो वो हमने pay नहीं किया है सिर्फ हमने क्या किया जिस बंदे ने 100 debentures जो थे convert करवाने थे shares में सर्फ उसी को हमने interest की payment की है बाकी payment हमने नहीं की है तो entry क्या होगी debenture interest हमारा खर्चा है और खर्चे क्या होते है debit तो debenture interest account यहां पर हो जाएगा debit कितनी amount से 1000 debentures है और एक debenture 500 रुपए का है और उसके उपर interest की rate कितनी है 12% तो पूरे एक साल का interest यह हो गया हमारे पास 60,000 रुपए और 100 debenture holders को हमने payment कर दी तो पैसे चले गए two bank account उनका interest कितना बनेगा 100 debentures है 500 का एक है और उसके उपर 12% कितना बनेगा interest 6,000 रुपए और बाकियों का अभी बकाया है तो उसे हम किस account में डालेंगे debenture interest outstanding अभी यह बकाया है तो यह company की liability है तो इसे हम credit कर देंगे 60,000 में से 6,000 की payment कर दी हमने बाकि 54,000 हमारा pending है उसके बाद 31 March को 100 debentures वाला जो debenture holder है उसके हमने debentures convert करने है तो वो debentures हमारे पास वापिस आ गए 12% debentures account debit 100 debentures है 500 का एक है तो यह हो गए 50,000 के ठीक है और उसको amount कितनी due होगी यहाँ पर 2 debenture holder account उसने टाइम से पहले ही करवा लिये है convert तो 100 debentures है तो मंगवाने के time पर company इनी ने 450 मंगवाया है तो 450 के हिसाब से उसकी amount जो convert होगी वो कितनी होगी 45,000 और जो discount हमने उसको दिया था यहाँ पर वो discount क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा to discount on a issue of debenture account कितना 5000 से ठीक है बच्चो इसके बाद हम उसको क्या करेंगे equity share दे रहेंगे एक जो equity share है बच्चो वो कितने का है 100 rupees का है ठीक है और company क्या कर रही है उसको 50 रुपे premium पर issue कर रही है तो एक equity share company कितने में दे रही है 150 में और हमने उनको कितनी payment करनी है 45,000 की तो 45,000 को हम 150 से divide करेंगे तो इसका मतलब उनको कितने shares मिलेंगे उनकी payment के बदले में 300 shares तो entry क्या होगी जो ये debenture holders account यहाँ पर credit हुआ है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा debit हो जाएगा debenture holders account debit कितने से 45,000 से और उनको हमने equity share दे दिये तो equity share चले गए तो वो क्या हो जाएगे credit to equity share capital account कितने दिये है 300 और एक जो है वो कितने का है 100 उपीज का तो ये आगए 30,000 और ये हमने premium पर issue किये है तो two security premium account भी यहाँ पर क्या होगा credit होगा 300 share है और एक का security premium 50 रुपई है तो ये कितना आ गया 15,000 रुपई उसके बाद बच्चो जो हमने interest पे किया है और जो अभी पकाया है मतलब total interest company के लिए क्या है खर्चा है company का company उसको क्या करेगी session के end में कहां से charge करेगी statement of profit and loss account से ठीक है तो वो debit हो गया कितने से साथ हजार से और जो डिवेंचर इंट्रस्ट यहां पर हमने debit किया था वो क्या हो जाएगा credit हो जाएगा to डिवेंचर इंट्रस्ट अकाउंट साथ हजार रुपए